कैसे हैं आप लोग, कैसे हैं मेरे प्यारे व्यूअर्स? होप सब अच्छे होंगे, पॉजिटिव होंगे, खुश होंगे। सावधान, आपने वीडियो का टॉपिक देख भी लिया होगा, आपकी लाइफ में कुछ घटने जा रहा है। सुबह सुबह वाइब्रेशंस आई वीडियो बनाने से पहले, कुछ ऐसा फील हुआ कि कहीं कुछ है जो नेगेटिव है, कहीं कुछ है आ, जो आप समझ नहीं पा रहे हैं। जनरल कलेक्टिव रीडिंग है, टाइमलेस रीडिंग है, बहुत सारे लोगों से रेजोनेट कर भी सकती है, नहीं भी कर सकती है। बट आपको अगर ऐसी फीलिंग्स आ रही हैं कि आपकी लाइफ में कुछ गलत हो रहा है तो प्लीज़ आप इस वीडियो को ध्यान से देखिए। आप कोई रीडिंग लेना चाहते हैं, नंबर डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है। हमारी तरफ से आपको ना कोई फ्रेंड रिक्वेस्ट जाती है, ना कोई मेल जाती है, ना कोई मैसेज जाता है कि आइए रीडिंग लीजिए। नहीं, आपको रीडिंग लेनी है, आपको क्लासेस लेनी है। ग्रुप का डिस्क्रिप्शन भी दिया गया है, कम्युनिटी का, और उसको ज्वाइन कर सकते हैं। और नीचे नंबर भी दिया गया है, लैंडलाइन नंबर का लोगों ने मिसयूज़ किया इसलिए उसको हटा दिया गया है। अब डायरेक्ट आपको व्हाट्सएप नंबर दिया गया है। आपकी कोई भी क्वेरी है, आप जब तक हम तक नहीं मैसेज करेंगे हमारी तरफ से कोई मैसेज नहीं आएगा। सोशल मीडिया स्कैमर्स को समझिए। अगर आपको कोई मैसेज डाल रहा है कि रीडिंग कराइए, ये कराइए, वो कराइए, बिल्कुल भी नहीं है, आप बिल्कुल नहीं कराइए। जब आपका मन हो, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जो नंबर दिया गया है उस नंबर पर जाइए, मैसेज कीजिए, तब आपको रिप्लाई आएगा। हमारी तरफ से किसी भी तरह का कोई रिप्लाई नहीं आता है। रीडिंग कराना चाहते हैं मोस्ट वेलकम, बट मैसेज आपको करना पड़ेगा। हमारे नाम पे कोई कर रहा है तो बिल्कुल सोच लीजिए वो कोई फेक है, फ्रॉड है। देखते हैं क्या कुछ ऐसा घटने वाला है, क्या घटने वाला है। ये स्कैमर्स का मुझे इसलिए बोलना पड़ा है क्योंकि बहुत ज़्यादा लोगों ने ऐसा किया है एंड सडनली मुझे वो लैंडलाइन नंबर भी हटाना पड़ा। हालांकि ऐसा नहीं है, <laughs> अभी भी मुझे बहुत सारी व्हाट्सएप का एवरीवन नोज़ कि बहुत बेकार के लोग भी मैसेज करते हैं, बट एनीवेज आप लोगों के लिए ये भी सही। पेशेंस, सोरो की एनर्जी, अलर्ट हो जाइए, अलर्ट हो जाइए, सावधान। एक्सपीरियंसिंग कंपैरिजन। ओह, अब समझ में आया कि एनर्जी ऐसी क्यों हो रही थी। सबसे पहले है पेशेंस की एनर्जी। आप ना बहुत लंबे टाइम से किसी चीज़ का इंतज़ार कर रहे थे, मे बी ये कोई रिलेशनशिप है, है ना, रिश्तों में बहुत ज़्यादा चुप्पी रखी है, रिश्तों में बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम्स आ रही थी, तो आपने हो सकता है आप बहुत लंबे टाइम से चुप चल रहे हैं, आपको एनर्जी समझ में नहीं आ रही है। और लगभग एक डेढ़ साल से मुझे यहाँ पे ऐसा लग रहा है कि आप बिल्कुल ना, आपकी एनर्जी ड्रेन हो गई है।
जितना आप, और कुछ लोग ऐसी फ्रस्ट्रेशन की एनर्जी में पहुंच गए हैं, जितना वो शांत रहने की कोशिश करते हैं ना, जितना वो अपने आप को कंट्रोल करने की कोशिश करते हैं, उतना ही लोग उनको दुखी कर रहे हैं। ये कोई आपके बिल्कुल नियर एंड डियर है। दुख कौन दे सकता है हमें, जिनको हम, है ना, जिनको हम जो है आ, अपना क्लोज मानते हैं, जिनको हम अपना बेस्ट देने की कोशिश करते हैं, जिनकी एनर्जीज से हम कनेक्ट नहीं हो पाते हैं, है ना। आपने जितनी पेशेंस रखी है ना, आपको उतना तोड़ा गया है। आपने जितना अपने आप को बोल्ड बनाने की कोशिश की, जितना आपने ये सोचा कि वक्त अब ठीक हो जाएगा, ऐसा कुछ भी नहीं हुआ। और आज आप एक गंभीर, है ना, मैं यहाँ पे जो सोरो की एनर्जी है ना, मैं इतना दुख देख पा रही हूँ कि आपको कई बार ऐसी फीलिंग आती होगी कि बस छोड़ छाड़ दो इस दुनिया को, कुछ नहीं रखा इस दुनिया में ना। अपने दुख को हमेशा छुपाया है, अपनी भावनाओं को कभी किसी के सामने जाहिर नहीं किया। हुँ? हमेशा जिसने जो कह दिया वो आपके अंदर चला गया, लेकिन अब कुछ टाइम से आपकी हिम्मत टूट रही है। हिम्मत टूट रही है मतलब आपका मन जवाब दे रहा है, आपकी एनर्जी बिल्कुल ब्लॉक हो गई है, आप बिल्कुल फंस गए हैं, आपको समझ में नहीं आ रहा है कि अब क्या करूं, कब तक पेशेंस रखूं, कब तक अपने आप को आ, कहते हैं ना कि कब तक अपने आप को मैं ये करूं जो आ, इस इस परिस्थिति से मैं निकल जाऊं, हुँ? कब तक अपनी एनर्जी को ड्रेन ना होने दूं। आज आप एक्शन लेने की सोच रहे हैं, बट आपका पास्ट आपको डरा रहा है। कहीं ना कहीं से आपको ये फीलिंग आ रही है कि मैं एक्शन ले तो लूँ, क्योंकि आप देखिए स्टेबिलिटी का कार्ड है, यानी कि रिश्तों को बहुत संभालने की कोशिश की है। फायर का कार्ड है, एक्शन लेने की सोच रहे हैं, लेकिन फिर से इमोशनल कार्ड है। क्यों आपको ऐसा लग रहा है कि बार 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 अगर मैं स्टेप लूँगा या लूँगी तो कहीं मैं फेल ना हो जाऊँ, कहीं मैं ऐसी भी ना रहूँ या मेरी और ज़्यादा दुनिया में बदनामी ना हो जाए। ये वाली एनर्जी आप यहाँ पे फील कर रहे हैं। लेकिन आपको एक चीज़ और सता रही है कि आपकी रिस्पेक्ट नहीं हो रही है ना, बट यहाँ पे जो आपसे जूनियर हैं, छोटे हैं, जो आ, अपने आप को अभी जैसे कहते हैं ना नई पीढ़ी, उनकी रिस्पेक्ट हो रही है ना, आपको दबाया जा रहा है, आपकी आपकी मेहनत को अभी भी नहीं सराहा जा रहा है। आपने जो अपनी लाइफ में काम किया है उसका रिजल्ट या उसकी एप्रिसिएशन या उस काम का जैसे कहते हैं ना क्रेडिट किसी और को दिया जा रहा है, और अब आप ये चीज़ बर्दाश्त नहीं कर पा रहे हैं। तो ये जो एनर्जीज अभी ऐसी हो रही है ना कि एक्शन लूँ कि ना लूँ, पेशेंस इतने दिन रखा है, बार बार लगता है अब ठीक हो जाएगा हो जाएगा, तो यहाँ पे राइट टाइम आ गया है एक्शन लेने का ना, राइट टाइम आ गया है चीज़ों को बदलने का, राइट टाइम आ गया है चीज़ों को ठीक करने का। यहाँ पे बिल्कुल भी आपको किसी भी चीज़ से घबराने की ज़रूरत नहीं है, किसी भी चीज़ से परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि आपने जितना पेशेंस रखना था ना रख लिया। जब तक आप एक्शन नहीं लोगे तब तक आपको अपने हक का नहीं मिलेगा। अगर आप एक्शन, अगर आपको अपने हक का नहीं चाहिए तो जो जैसा चल रहा है उसको चलने दीजिए, नहीं तो अब आपको निकल के अपने, अपना क्रेडिट आपको खुद लेना पड़ेगा कंपैरिजन, क्योंकि दोनों कार्ड यहाँ पे अर्थ की एनर्जी के हैं, दोनों कार्ड स्टेबिलिटी के हैं। तो जो राइपनेस की एनर्जी है, जो पेशेंस रखी थी उसके फ्रूट मिलेंगे, है ना। हो सकता है किसी एक चीज़ में आपको कॉम्प्रोमाइज़ करना पड़े। क्या क्या कॉम्प्रोमाइज़ करना पड़ सकता है? अगर आपको अपना मान सम्मान चाहिए तो हो सकता है यहाँ पे कुछ रिश्ते आपसे रूठ जाएं, कुछ लोग आपसे रूठ जाएं, लेकिन एक चीज़ ध्यान रखिएगा, अगर आप सच में अपना मान सम्मान चाहते हैं तो कुछ टाइम बाद वो लोग समझेंगे भी कि आप गलत नहीं थे, वो लोग ये भी समझेंगे कि आपने कितनी पेशेंस रखी है, आपके अंदर आ, कितना दुख है और आपने कभी भी इन चीज़ों का रिएक्ट नहीं किया। वो लोग आपकी भावना, अगर आपके अपने हैं ना तो ज़रूर समझेंगे, बट ये राइट टाइम आ गया है अपनी चीज़ों को समेटने का, अपने आत्मसम्मान को पाने का, अपने दुख को हील करने का, आगे बढ़ के एक्शन लेने का। अगर आप लाइफ में अब भी एक्शन नहीं ले पा रहे हैं, अगर आप लाइफ में अब भी पॉजिटिव नहीं हो पा रहे हैं, तो आप देर कर रहे हैं, है ना। फिर ये दुख दुख बन के रह जाएगा। हम बिना टाइम के भी जब एक्शन लेते हैं ना तो हमें लगता है कि हमने एक्शन ले लिया। हम हम आ, उस सिचुएशन में जब भी आते हैं ना कि अब मुझे अपना आत्मसम्मान वापस चाहिए, तभी कोई ऐसी परिस्थिति क्रिएट हो जाती है। और फिर क्या है, वो पहला दुख ना और डबल हो जाता है, लोग और उल्टा सीधा बोलना शुरू कर देते हैं, लोग और नेगेटिव एनर्जी में आना शुरू कर देते हैं। तो हमें ये चीज़ भी समझनी पड़ेगी कि कब तक हम कॉम्प्रोमाइज़ करते रहेंगे, कब तक हम अपने मान सम्मान का, कब तक हम अपनी बारी आने का वेट करते रहेंगे। आगे बढ़ के अगर कोई आपको सम्मान नहीं दे रहा है ना तो let go कर दीजिए। उस इंसान को नहीं कर सकते, उसकी फीलिंग्स को कर दीजिए, अपने से दूर करिए, अपने आप को समझिए। और ये राइट टाइम है अपनी चीज़ों को अपने हक में करने का। कोई भी चीज़ जो आपसे दूर हो रही है, जो मुझे यहाँ पे दूर होती नज़र आ रही है, वो वा-, ये वार्निंग है। देखिए मास्टर की एनर्जी है। क्यों डरते हैं आप? अगर आप किसी के लिए इतना सेक्रीफाइस कर रहे हैं तो सामने वाले इंसान को भी तो थोड़ी बहुत तो कदर होनी चाहिए ना आपकी। क्या आप वो रिस्पेक्ट, वो कदर डिज़र्व नहीं करते हैं? तो अगर आप वो रिस्पेक्ट और कदर, कदर डिज़र्व करते हैं और आपको अपने संघर्ष पे भरोसा है ना, तो हंड्रेड परसेंट ये मास्टर कह रहा है अपनी एनर्जी पे काम कीजिए, अपने आत्मबल पे बढ़िए, अपनी एनर्जी पे फोकस बनाइए, चीज़ें ठीक होनी शुरू हो जाएंगी।
ये जो एक संदेह चल रहा है ना जीवन में, होगा कि नहीं होगा, ये संदेह बिल्कुल ख़त्म हो जाएगा और टोटली पलट जाएगा आपका जीवन। आप जो ये डर रहे हैं ना कि मैं अपना हिस्से का मान सम्मान मांगूंगी या मांगूंगा तो नेगेटिव हो जाएगा, कुछ भी नेगेटिव नहीं होगा। एटलीस्ट जो हो रहा है उससे ज़्यादा नेगेटिव तो नहीं होगा, है ना। जो हो रहा है नेगेटिविटी उससे ज़्यादा तो नहीं आएगी। तो जो भी आपकी लाइफ में घट रहा है, जो भी आपकी लाइफ में हो रहा है, अब उसको एक्शन लेने का राइट टाइम आ गया है। एक्शन लेने की बारी आ गई है, अपनी लाइफ में आगे बढ़ने की बारी आ गई है, इस संदेह को ख़त्म करने की बारी आ गई है और नया जीवन शुरू करने की बारी आ गई है। वीडियो पसंद आई है तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा लाइक शेयर कमेंट। खुश रहिए, स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए और स्कैमर्स से बचिए। God bless you.